देखिए, भारतीय संविधान सभा एवं उसके प्रस्तावना के बारे में, भारतीय भारत भारतीय संविधान सभा एवं प्रस्तावना के बारे में देखना है। बताया गया है आपको। एक नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान सभा के संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उत्तर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहाँ पे हो जाएगा आपको <clears throat> दो नंबर प्रश्न है, संविधान सभा के अध्यक्ष, संविधान सभा की संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? यहाँ पे हो जाएगा आपका उत्तर पंडित जवाहरलाल नेहरू। उत्तर हो जाएगा आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू। उत्तर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। तीसरा नंबर प्रश्न है, संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। उत्तर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। चौथा प्रश्न है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उत्तर हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। बताया गया है। पांचवा प्रश्न क्या है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। पांचवा प्रश्न है, पांचवा प्रश्न है, संविधान सभा की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर हो जाएगा आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उत्तर हो जाएगा आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। छठा प्रश्न क्या है, ध्यान रखिएगा। छठा प्रश्न क्या है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर हो जाएगा आप लोग को पंडित जवाहरलाल नेहरू। उत्तर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। उत्तर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू।
यहाँ पे सतवां प्रश्न क्या है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। संविधान सभा का गठन कब किया गया था? संविधान सभा का गठन कब किया गया था? संविधान सभा का गठन कब किया गया था? उत्तर हो जाएगा आप लोग को सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी। सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ था। अब आपका हो जाएगा आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न हो जाएगा आपको, संविधान सभा का गठन किसके प्रस्ताव का अनुरूप हुआ? संविधान सभा का गठन किसके प्रस्तावों के अनुरूप हुआ? उत्तर हो जाएगा आपको कैबिनेट मिशन। उत्तर हो जाएगा आपका कैबिनेट मिशन। उत्तर हो जाएगा आपका कैबिनेट मिशन। नौवां प्रश्न बहुत अच्छा है, देख लीजिए। संविधान सभा के सदस्यों में, संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? अनुसूचित जनजाति, तो अनुसूचित जनजाति की संख्या संविधान में आपको कितना बताया गया था? तैंतीस। कितना बताया जा रहा है? तैंतीस। चलिए हम लोग दसवां प्रश्न देखते हैं। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? उत्तर हो जाएगा आपका बारह। उत्तर हो जाएगा आपका बारह। यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह नंबर प्रश्न क्या है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कब बने थे या निर्वाचित हुए थे? कब बने थे या निर्वाचित हुए थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कब निर्वाचित हुए थे या कब बने थे? ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बने थे। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बने थे। बारह नंबर हो जाएगा, संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिनों तक बहस हुई थी? संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? उत्तर हो जाएगा आपका 114 दिन। उत्तर हो जाएगा आपका 114 दिन। उत्तर हो जाएगा 114 दिन।
तेरह नंबर प्रश्न क्या बताया गया है? तेरह नंबर प्रश्न पर ध्यान दीजिए थोड़ा सा। संविधान सभा संविधान सभा की कुंजी किसे कहा जाता है? संविधान सभा की कुंजी किसे कहा जाता है? उत्तर में हो जाएगा संविधान सभा की प्रस्तावना। संविधान सभा की प्रस्तावना को हम लोग संविधान की कुंजी कहते हैं। संविधान सभा की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहते हैं। चौदह नंबर प्रश्न क्या है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। <coughs> भारतीय संविधान द्वारा राष्ट्रीय पंच, पंचगा, पंचांग कब अपनाया गया था? भारतीय संविधान द्वारा राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया था? आप लोग बता दें 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। यहाँ पर हो जाएगा चौदह नंबर प्रश्न बता दिया गया था। पंद्रहवां प्रश्न देख लीजिए। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान का निर्माण कितने समय में हुआ था? संविधान सभा संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान का निर्माण कितने समय में हुआ था? दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। यहाँ पर हो जाएगा सोलह नंबर प्रश्न क्या है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितने राशि खर्च हुए थे? भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितने राशि खर्च हुए? यहाँ पर उत्तर हो जाएगा तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ उनतीस रुपया। तिरसठ लाख छियानवे हज़ार सात सौ सात सौ उनतीस रुपया। सत्रहवां प्रश्न क्या है? किस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पथनिरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़ा गया है? सत्रह नंबर प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पक्ष, पथनिरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़ा?